और जो हम देखते हैं, सुनते हैं, खाते हैं, पीते हैं, जो भी क्रिया करते हैं, उसका छाप हमारे मन में पड़ता है और वही हमारा क्या हो जाता है, संस्कार हो जाता है। वही हमारा आदत हो जाता है। आदत फिर हमारा संस्कार बन जाता है और जब संस्कार बन जाता है तो फिर संस्कार आदमी को खींचता है, फिर उसी दिशा में ले जाता है, उसी दिशा में ले जाता है। शराबी भूल करके भी दूध की दुकान में नहीं जाता है, वो कहाँ जाता है? शराब की दुकान में जाता है। और दूध पीने वाला आदमी शराब की दुकान में नहीं जाता है, कहाँ जाता है? दूध के ही दुकान में जाता है। कोई ट्रक ड्राइवर हो, शराबी हो, अधिकतर चालकों को कहते हैं शराब पीते हैं, चाहे उसकी गाड़ी ट्रक कहीं भी बिगड़ जाए, वीरान वीरान जगह पर बिगड़ जाए, लेकिन वह वो नहीं जानता है कि आसपास में शराब की दुकान है कि नहीं है, लेकिन वह पता लगा लेगा कि कहाँ पर शराब मिलता है, यह पक्का जान लीजिए आप। हाँ, चाहे जितने वीरान जगह पर उसकी गाड़ी खराब हो जाए और वो पियक्कड़ है और जानता नहीं है कि यहाँ पर कहाँ मिलता है शराब, लेकिन वह दो घंटा में शराब उपलब्ध कर लेगा, वो पता लगा लेगा कहाँ से मिलेगा। <coughs> तो ये हमारा मन जिन जिन विषयों में बंधा होता है वहाँ वहाँ खिंचाता रहता है। गांव घर में आप देखते हैं जिसकी खाने पीने की आदत आदत हो जाती है, बढ़िया बढ़िया सब्जी बनाए हैं, लेकिन कहेंगे कि चटनी नहीं ला रहे हैं, चटनी नहीं ला रहे हैं। उसका मन कहाँ खिंचा रहा है? चटनी में, अचार में। एक जगह एक संत एक घर में मेहमान हुए, गए, वहाँ माताजी कई प्रकार के भोजन बनाए, जैसे यहाँ लोग खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, कोई दिन जलेबी, कोई दिन कचौड़ी, कोई दिन पकौड़ी, सब प्रकार के चल रहा है ना। तो वह संत जी उस माता जी के घर में मेहमान हुए थे, तो कई प्रकार के भोजन बनाए थी माता जी। संत जी को परसे परोस दिए, उसने परोस दिया, लेकिन पापड़ निकाला था उसको परोसने में भूल गया, वो एक कोने में रहा पापड़ और सारी चीज़ें तो सामने थी तो परोस दिया था। अब संत जी भोजन करे और पापड़ के तरफ देखे कि माता जी अब पारस करेगी, अब परोसेगी, अब उसको याद आ जाए। और माता जी अन्य चीज़ों को तो लाते रहे, पूछते रहे, डबल तिबल पूछते रहे, और वो संत जी भोजन कर रहे हैं, देख रहे हैं कि हाँ ध्यान है उसका पापड़ में। संत जी कहे अरे मज़ा नहीं आ रहा है पापड़ के बिना।
अब पापड़ बड़ा अच्छा भी लगता है, है ना, बड़ी आवाज़ होती है भंडारा में जब पापड़ चलाया जाता है तो और, और अन्य चीज़ खाएंगे उसकी आवाज़ नहीं होती, लेकिन पापड़ के जब मुंह में जाएंगे तब आवाज़, हाथ में तोड़ेंगे तब आवाज़, थाली में रहेगी तब आवाज़, है ना। तो संत जी पापड़ की तरफ ध्यान दे रहे थे। कैसा कहा जाए, मांग भी नहीं सकते कि माता जी पापड़ दे दो, बड़ा मर्यादा वाली बात है। महाराज जी को सब चीज़ परसा, लेकिन मन फंसा है पापड़ में कहेंगे। तो संत जी ने युक्ति निकाला। क्या युक्ति निकाला? उसने कहा कि माता जी मैंने आज ले दे करके बचा। अरे कैसे महाराज जी? अरे आज मैं सुबह घूमने गया था तो रास्ते में सांप मिला। ओ महाराज जी, हाँ माता जी मैंने ले दे करके बचा, मेरा सौभाग्य है कि आपका दर्शन हुआ, बहुत बड़ा सांप। तो माता जी कहते हैं कितनी बड़ी सांप साहब, कितना बड़ा सांप साहब, कहते हैं महाराज कहते हैं। तो कहते हैं कि माता जी यहाँ से वो पापड़ इतना दूर लंबा सांप। कहते माता जी कह रहे अरे महाराज मैं तो भूल गया, पापड़ देने के लिए भूले गए। नहीं हम तो पापड़ नहीं बता रहे थे, सांप बता रहे थे। अरे महाराज आपने याद दिला दिया, अच्छा किया। मन उसके ही उदाहरण नहीं है, ऐसा ही हमारा मन जहाँ जहाँ बंधा रहता है विषयों में, खाने में, पीने में, वहाँ वहाँ हमारा मन खिंचाता रहता है। साहब कहते हैं विषय सुख दुख देत है, दुख दाता नहीं कोई। विषयों के कारण हमें सुख और दुख मिलता है। पंच विषय दुख देत नित, मिल अनमिल सब भांति। सदगुरु विशाल साहब आगे भी कहते हैं पंच विषय दुख देत नित, हमें जो दुख मिलता है इन पस-, पंच विषयों के कारण ही, पंच विषयों के कारण ही। मिन मिल अनमिल सब भांति, मिल करके अनमिल करके। मिल करके मतलब जब आदमी को कोई चीज़ मिल जाती है, जब मिल जाती है तो क्या होता है, और और की चाहना होती है, तृष्णा बन जाती है। तृष्णा जिसे जुआड़ी जुआ खेलते हैं ना, जो जीतता है वह भी नहीं उठता है और जो हारता है वह भी नहीं उठता है जब तक कि वो खेल खत्म न हो जाए। माने जो हार रहा है आदमी वो जानता है कि मेरा सारी चीज़ें जा रही है, जा रही, मेरे तरफ दांव नहीं लग रहा है, तो उसको बीच मुड़ जाना चाहिए ना भाई, चाहे जितना बचे जाए भाई, इतना बच जाए तो इतना ही सही। नहीं उठता है, वो सोचता है कि अब शायद मेरा दांव लग जाए, अब शायद मेरा दांव लग जाए। और जो जीत रहा है उसको तो उठ जाना चाहिए कि मैंने बहुत जीत लिया, लेकिन वह भी नहीं उठता है। उसका वो सोचता है और आ जाए, और आ जाए।
और होता क्या है, न तो जीतने वाले के पास संपत्ति होती है, न हारने वाले के पास संपत्ति होती। जो हारता है तो हारता है। वेद में मंत्र आया है, उसका भाव है कि आदमी सुबह ठंड बंड करके घोड़े में सवार हो करके बढ़िया कपड़ा और पैसे लेकर के चलता है और शाम को जुआ में हार करके अपना कपड़ा लत्ता हार करके, घोड़ा हार करके, धन दौलत हार कर हार करके नंगे पैर घर लौटता है। और जुआड़ी के घर की स्थिति आप देख लीजिए, शराबी के घर की स्थिति आप देख लीजिए, अच्छा नहीं होता है और उसका भुगतान पूरे परिवार को भुगतना पड़ता है। तो जो जब मिल जाता है भोग तो तृष्णा बढ़ती है, और जब नहीं मिलता है तो आशा आशा लगी रहती है कि शायद अब मिले, अब मिले, अब मिले, और मिलता किसी को नहीं है। भोग से तृप्ति कभी नहीं मिलती है, भोग से कभी तृप्ति नहीं मिलती है। इस बात को हमें समझना होगा। संतोष से तृप्ति मिलती है, त्याग से तृप्ति मिलती है, न कि भोग से। कहा जाता है इस पृथ्वी में चाहे जितने प्राणी जन्म ले ले, लेकिन इस धरती में क्षमता है कि सबकी आवश्यकता की पूर्ति कर सकते हैं। लेकिन इस धरती में, इस पृथ्वी में इतनी क्षमता नहीं है कि किसी एक आदमी की भी इच्छा पूर्ति कर दे, यानी इच्छा की पूर्ति नहीं हो सकती है। रावण की इच्छा क्या थी? स्वर्ग में, स्वर्ग तक सीढ़ी बनाने की, बना पाए? नहीं बना पाए। दूसरी उसकी ख्वाहिश थी सोने में सुगंध पैदा करने की, सोने में सुगंध पैदा आज तक नहीं हो सका। क्यों? क्योंकि ऐसे ही मन है, ऐसे ही हमारी ख्वाहिशें बढ़ती है जिसकी इच्छा की पूर्ति नहीं हो सकती है। आवश्यकता की पूर्ति होती है। इस धरती में चाहे जितना प्राणी पैदा हो जाए, सबकी आवश्यकता की पूर्ति होगी, लेकिन इच्छा की पूर्ति किसी एक व्यक्ति की नहीं हो सकती है। इसलिए साहब कहते हैं, विषय जीत संसार में, विषयों को जीतना चाहिए। आप देखते होंगे साधु संत, बड़े-बड़े त्यागी तपस्वी लोग भी शारीरिक तौर पर कष्ट सहते हैं, शारीरिक तौर पर उसको भी कष्ट सहना पड़ता है। रमन महर्षि के आप नाम सुने होंगे, उसे कैंसर हो गया था, हाथ में हुआ था, चार बार उसका हाथ काटा गया, अंत में भी ठीक नहीं हुआ और कहा जाता है कि उसी बीमारी के लगे उनका शरीर छूटा। बहुत निर्मल संत, शुरू से ही त्याग वैराग तपस्वी रहे, लेकिन कैंसर की बीमारी हो गई। चार बार उसके हाथ काटना पड़ा, पूरे कंधे तक काटना पड़ा, लेकिन ठीक नहीं हुआ।
तो शारीरिक कष्ट मिलते हैं बड़े-बड़े ऋषि मुनि तपस्वियों के जीवन में, शारीरिक कष्ट, लेकिन मानसिक कष्ट जरा भी नहीं। और वस्तुतः क्या है, शारीरिक कष्ट बंधन बनता भी नहीं है। बंधन का कारण तो मानसिक होता है, मानसिक स्थिति होती है। मन एव मनुष्यानाम कारणम बंध मोक्षयो कहा गया है। मन ही बंधन में और मोक्ष में कारण है। जैसे चाबी होती है ना, चाबी, ताले की एक चाबी, उसी एक चाबी से ताला खुलता भी है और बंद भी होता है। खोलने के लिए अलग चाबी नहीं होती है और न बंद करने के लिए दूसरी चाबी होती। एक ही चाबी है जिससे ताला खुलता भी है और बंद भी होता है। वैसे ही हमारा मन है, मन से ही बंधन और मोक्ष है। शारीरिक कष्ट से बंधन नहीं बनता है, मन से बंधन बनता है, मन से कारण है। मैं ये कह रहा था कि शारीरिक तौर पर बड़े-बड़े संतों को भी शारीरिक कष्ट देखने को मिलता है। इंद्रिय जीत दुख होत जो सो प्रारब्धी जान। साहब कहते इंद्रिय जीत दुख जो दुख होत जो, जिन जो लोग इंद्रियों को जीते हैं उसको भी शारीरिक कष्ट सहना पड़ता है। वह क्या है? प्रारब्ध है। क्योंकि पुरुषार्थ तो वर्तमान में कर रहे हैं, लेकिन पिछले जन्म का क्या प्रारब्ध है उसे हम नहीं जानते हैं। वह अंधकार में है और वह कब उभरेगा, कब सामने आएगा, उसको हम नहीं जानते हैं। उसको तो बिना सहे, बिना झेले, बिना भोगे उससे छुट्टी मिलने वाला नहीं है। इसलिए चाहे जितना भयंकर भी शारीरिक कष्ट मिले, उसमें हमको विचलित नहीं होना है। सो प्रारब्धी जान, और प्रारब्धिक दुख जान के दे पुरुषार्थ ध्यान। और उसको प्रारब्धिक दुख जान करके हमें वर्तमान के पुरुषार्थ में लगे रहना है, विचलित नहीं होना है, हमें अच्छे दिशा में ही लगे रहना है। बहुत लोग कहते हैं ना, अरे जब से भक्ति मार्ग अपनाए हैं बड़ा दुख मिल रहा है, कष्ट मिल रहा है। बहुत लोग कहते हैं कि भक्ति छाजती नहीं है, ऐसे तमाम प्रकार की बातें आती है। साहब कहते हैं इसे प्रारब्ध दुख जान करके पुरुषार्थ से हमें हटना नहीं है, पुरुषार्थ को छोड़ना नहीं है। जो अच्छा दिशा जो मिली हुई हमें संत गुरु के माध्यम से, यह हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है। इस पुरुषार्थ से हमें विचलित नहीं होना है, हमें निरंतर इसमें लगे रहना है। तो मैं ये सदगुरु विशाल साहब की साखी कह रहा था, विषय सुख दुख देत है, दुख दाता नहीं कोई। अगर हमारा मन सही है, हमारा मन अच्छा है, तो हमें कोई दूसरा दुख दे ही नहीं सकता है। जो भी दुख मिलता है उसका जिम्मेदार हम खुद है और इसको हमें स्वीकारना पड़ेगा। और स्वीकार करके हम अपने दोषों को जितना जीतता जाए, जीतते जाएंगे, दोषों को दूर करते जाएंगे, मन के विकारों से ऊपर उठते जाएंगे, उतना ही हम निर्बंध होते जाएंगे और निर्बंधता को महसूस करते जाएंगे, अपने आत्मा के तरफ लौटेंगे, अपने आत्मा का बोध हो जा होगा। इस पर और हमारे संत गुरु आगे फोकस डालेंगे। मैं यहीं पर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रेम से बोलिए सदगुरु देव की जय।
जय।